Hello everyone, welcome back in my channel. मैं हूं shivy Mishra. मेरी आज की इस वीडियो में मैं आप सबके साथ शेयर करने वाली हूं how to use amla reetha and shikakai powder. How to use series का ये भी एक वीडियो है जिसमें कि मैं इन तीनों प्रोडक्ट का डिटेल शेयर करने वाली हूँ गाइस। साथ ही साथ एक hair pack बनाने वाली हूँ और लगा के दिखाने वाली हूँ कि वो आपके हेयर्स पे कैसा वर्क करता है और कैसे यूज़ किया जाता है। गाइस, amla पाउडर जो होता है वो आपके हेयर्स में नेचुरल कंडीशनर का वर्क करता है, आपके हेयर ग्रोथ को प्रमोट करता है, साथ ही साथ आपके हेयर्स को वॉल्यूम देता है, आपका जो हेयर ग्रोथ होता है उसको प्रमोट करता है गाइस। उसके साथ साथ में आपके हेयर्स में अगर जुएं हैं, लाइस है तो उनको रिमूव करने में हेल्प करता है, आपके डैंड्रफ को हटाता है, आपके हेयर्स में नेचुरल शाइन लाता है, आपके हेयर्स बहुत ज़्यादा मैनेजेबल हो जाते हैं। गाइस, अगर आपके हेयर्स फ्रीजी हैं, ड्राई हैं तो reetha पाउडर आपकी हेल्प करेगा, आपके हेयर को शाइन प्रोवाइड करेगा, साथ ही साथ सॉफ्ट बनाएगा। और गाइस, अगर आपके हेयर्स में कोई भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन है तो वो आपको रिमूव करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। एंड गाइस, जो shikakai powder है ये भी आपके हेयर्स को बहुत अच्छे से मैनेजेबल बनाने में आपकी हेल्प करता है, आपके हेयर्स को शाइन प्रोवाइड करता है, आपके हेयर्स को सॉफ्ट बनाता है। उसी के साथ साथ गाइस, अगर आपके हेयर्स में बहुत ज़्यादा इचिंग होती है तो उसको रिमूव करने में आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करने वाला है, आपके हेयर्स को हेल्दी बनाता है और आपके हेयर ग्रोथ में हेल्प करता है। अब गाइस देख लीजिए कि मैं इन तीनों प्रोडक्ट को यूज़ करके एक hair pack बनाने वाली हूँ जो कि आपके हेयर्स के लिए बहुत बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है, बहुत ज़्यादा हेल्दी बनाएंगे आपके हेयर्स को, बहुत शाइन प्रोवाइड करेंगे और बहुत सॉफ्ट बनाएंगे। देख लीजिए गाइस, यहाँ पे मैंने तीनों प्रोडक्ट को जितनी क्वांटिटी में लिया है सेम क्वांटिटी में आपको तीनों ही प्रोडक्ट को लेना है, ज़्यादा कम नहीं करना है। इन तीनों को लेके आपको पानी के साथ में मिक्स कर देना है। आप चाहें तो दही के साथ में मिक्स कर सकते हैं या फिर रॉ मिल्क के साथ, लेकिन मैंने यहाँ पर सिंपली वाटर के साथ मिक्स किया हुआ है। थोड़ा थोड़ा वाटर लेके आपको मिक्स करना है। मैंने यहाँ पे ममा अर्थ का जो कंटेनर था, मैंने इसका hair pack ट्राई किया था, उसको ही लिया हुआ है, उसी में मैंने इसको अच्छे से ऐड करके रखा हुआ है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा अच्छा कंटेनर था। और इसको बनाने के बाद गाइज़ आपको ओवरनाइट के लिए रख देना है। इसमें गाइज़ जब आप रात में बनाएं ना तो इसमें आपको थोड़ा सा रनी फॉर्मूले बनाना है, तो मतलब बहुत ज़्यादा नहीं, लेकिन जैसे कि आप वीडियो में देख पाओगे इतना रनी आपको बनाना है, जैसे कि सुबह तक ये थोड़ा सा फूल जाएगा तभी आपको अपने हेयर्स में लगाना है, क्योंकि अब जब आप रात में रनी रखोगे और सुबह जब फूलेगा तो नॉर्मल सी कंसिस्टेंसी में आ जाता है, जो कि काफ़ी अच्छा रहेगा आपके हेयर्स में लगाने के लिए। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मैंने एक्स्ट्रा वाटर को यहाँ पे ऐड किया हुआ है। उसके बाद आप अब देख लीजिए कि मॉर्निंग में ये कैसे दिखने वाला है। अब मैं इसको ओवरनाइट के लिए फ्रिज में स्टोर करके रख देने वाली हूँ। अब आप लोग देखो मॉर्निंग में ये कुछ इस तरीके से इसका टेक्सचर जो है वो इस तरीके से हो गया ओवरनाइट रखने के बाद फ्रिज में। तो अब ये अपने हेयर्स में लगाने के लिए गाइस बहुत अच्छे से hair pack बन गया है। गाइस, सबसे पहले आपको अपने हेयर्स में कॉम कर लेना है अच्छे तरीके से, अदरवाइज बहुत ज़्यादा उलझ जाएंगे आपके हेयर्स। तो आप लोग देख सकते हो मैंने यहाँ पे अपने अच्छे से हेयर्स को दो पार्टीशन में डिवाइड कर लिया है। आपको क्लच कर लेना है, अदरवाइज बहुत ज़्यादा आपके हेयर्स इधर उधर हो जाएंगे तो आपको थोड़ा सा टफ हो जाएगा इसको यूज़ करने में। अब यहाँ पे मैंने अपने हेयर्स में अच्छे तरीके से इसको अप्लाई करना स्टार्ट कर दिया है। आपको पूरे हेयर्स में, स्कैल्प में अच्छे तरीके से अप्लाई करना है। अगर आपके हेयर्स में बहुत ज़्यादा इचिंग होती है, आपके सिर में बहुत ज़्यादा जुएँ पड़ गई हैं या फिर कोई भी प्रॉब्लम, आपके हेयर्स के बहुत सारी प्रॉब्लम्स को ये रिड्यूस करने में हेल्प करता है। गाइस, पहले के टाइम में लोग इसको यूज़ बहुत ज़्यादा करते थे क्योंकि ये एक हर्बल प्रोडक्ट है, नेचुरल प्रोडक्ट है, इसमें कोई भी केमिकल नहीं ऐड है, तो इसको लोग यूज़ करते थे। amla आपके हेयर्स के लिए अच्छा होता है, shikakai की तो आप बात सुने ही होंगे कभी ना कभी। reetha भी आपके हेयर्स में बहुत अच्छा वर्क करता है। इसको इसको यूज़ करने के बाद आपको सिंपली वाटर से इसको वॉश करना है। इसमें कोई भी आपको शैम्पू यूज़ करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आपके हेयर्स की बहुत अच्छे से शैम्पू भी कर देता है। इसको लगाने के आधे घंटे बाद इसको आपको ठंडे पानी से वॉश कर देना है। मैंने इसको लगा लिया है, अब ये थोड़ा सा सूख जाए, बहुत ज़्यादा सुखाना नहीं, अदरवाइज़ आपके हेयर से ये हटेगा नहीं। तो अब वॉश कर लेना है। अब गाइज़ मैंने इसको अच्छे तरीके से वॉश कर लिया है विदाउट शैम्पू। इसको लगाने के बाद गाइज़ आपको किसी भी शैम्पू की जरूरत नहीं पड़ती, क्योंकि आपके हेयर्स की बहुत अच्छे से शैम्पू कर देता है, आपके हेयर्स को क्लीन कर देता है। जितना भी आपके हेयर से ऑयल निकलता है, नेचुरल ऑयल जो होता है आपके हेयर्स का, उसको क्लीन कर देता है गाइज़। I hope guys आज का वीडियो अच्छा लगा होगा। प्रोडक्ट की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेकआउट कर लीजिएगा अगर आपको परचेज़ करना है तो। Bye bye guys, take care, see you soon, love you all.